जल्द ही देश भर में गणेश चतुर्थी मनाय जाएगी। तिथी के अनुसार भगवान गणेश का जिनमोचप 7 सितंबर को मनाया जाएगा। इस दिन गणपती बपा को घरों में स्थापित किया जाता है। शास्त्रों में गणेश चतुर्थी के दिन भगवान शिफ के पुत्र गणेश की पूजा करने का विधान बताया गया है। भगवान गणेश रिधि सिधी और नवनिधी के दाता है। जोतिश शास्त्र के अनुसार चतुर्थी तिथी पर भगवान गणेश के बारा नामों क उचारण करने मातर से ही चमतकारी लाभ मिलते हैं इन 12 नामों की जानकारी के लिए लोकली टीन ने हरिद्वार के जोतिशी पंडित शुरीधर श्यास्त्री से खास बाच्चीत की वो बताते हैं कि गणेश चतुर्ती पर भगवान गणेश के 12 नामों का उचारण करने से लंबोदर, विकट, विग्निनाश, विनायक, धूम्रकेतू, गणाध्यक्ष, भालचंद्र और गजानन गणेश चतुर्ती के दिन इन मंतरों का जाब करने से धन और विद्या की प्राप्ती होती है साथ ही बलबुद्धी का विकास होता है साथ ही सभी कार्यों में व्यक् हिंदू पंचांग के अनुसार साल दोहजार चौबिस में भादरपद शुकलिपक्ष की चतुर्ती थी 6 सितंबर की दोपहर 12 बचकर 9 मिनिट से शुरू हो जाएगी और 7 सितंबर की दोपहर 2 बचकर 6 मिनिट तक रहेगी शास्तुरों के अनुसार उद्यातिती में गणेश चतुर्ती का व्रत करना बेहत शुभ माना जाता है हिंदु धर्म में कोई भी शुबकार्य करने से पहले सर्व प्रथम यानि सबसे पहले बप्पा की पूजा करने का विधान बताया गया है वहीं धर्मिक ग्रंतों के अनुसार भादरपक्च शुकलिपक्ष की चतुर्ती तिथी के दिन भगवान गणेश की पूजा करने से कई गुना ज्यादा फल प्राप्त होता है तो आप भी गणेश चतुर्ती पर इन मंत्रों का जाब जरूर करें ऐसी ही जानकारी के लिए देखते रहें लोकलेटीन